लग रहा है वर्ष का पहला सूर्य ग्रहण एक सौ अड़तालीस वर्ष बाद बन रहा है अद्भुत संयोग। नमस्कार, आप देख रहे हैं Indian Prime News, मैं आपके साथ विजय यादव। इस बार दस जून को वर्ष का पहला सूर्य ग्रहण लगने वाला है। हालांकि ये भारत के अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख में ही दिखाई देगा। भारतीय समयानुसार ये दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट पर शुरू होगा और शाम छह बजकर इकतालीस मिनट पर खत्म हो जाएगा। वलयाकार सूर्य ग्रहण की घटना यूं तो वर्ष में एक से अधिक बार होती है, लेकिन हर बार ही ये वैज्ञानिकों और खगोलीय घटनाओं में दिलचस्पी रखने वालों के लिए किसी अद्भुत नजारे से कम नहीं होती है। आपको बता दें कि यह घटना उस वक्त घटती है जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीधी रेखा में आ जाते हैं। ऐसे में कुछ समय के लिए चंद्रमा पूरी तरह से सूर्य की रोशनी को रोक देता है। ऐसे में सूर्य ग्रहण होता है। जब चंद्रमा के पीछे से धीरे सूर्य की रोशनी बाहर आती है तो एक समय इसकी चमक किसी हीरे की अंगूठी की तरह प्रतीत होती है, जिसको रिंग ऑफ फायर भी कहा जाता है। भारत की बात करें तो इसे शाम लगभग पांच बजकर बावन मिनट पर इसे अरुणाचल प्रदेश में दिबांग वन्य जीव अभयारण्य के पास से देखा जा सकेगा। वहीं लद्दाख के उत्तरी हिस्से में ये लगभग शाम छह बजे दिखाई देगा। भारत के अलावा इस घटना को उत्तरी अमेरिका, उत्तरी कनाडा, यूरोप और एशिया, ग्रीनलैंड, रूस के बड़े हिस्से में भी देखा जा सकेगा। हालांकि कनाडा, ग्रीनलैंड तथा रूस में वलयाकार, जबकि उत्तर अमेरिका के अधिकांश हिस्सों में, यूरोप और उत्तर एशिया में आंशिक सूर्य ग्रहण ही दिखाई देगा। वलयाकार सूर्य ग्रहण में चंद्रमा सूरज को इस तरह से ढक लेता है कि उससे केवल सूर्य का बाहरी हिस्सा ही प्रकाशमान के तौर पर दिखाई देता है। इस दौरान सूरज का मध्य हिस्सा पूरी तरह से चंद्रमा के पीछे ढक जाता है। आपको बता दें कि ग्रहण का धार्मिक महत्व काफी अधिक है। धार्मिक तौर पर यदि देखा जाए तो ये वट सावित्री व्रत के दिन लग जा रहा है। इसके अलावा इसी दिन शनि जयंती और ज्येष्ठ अमावस्या भी है। धार्मिक रूप से इसका महत्व और अधिक इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि शनि जयंती पर ग्रहण का योग करीब एक सौ अड़तालीस साल बाद बन रहा है। इससे पहले छब्बीस मई अठारह सौ तिहत्तर को शनि जयंती के दिन ग्रहण पड़ा था। हालांकि धार्मिक दृष्टि से इस तरह की घटना को शुभ नहीं माना जाता है।